अस्सलाम वालेकुम हेलो व्यूअर्स। तो यहाँ पे हमने ये फैब्रिक्स ले लिए हैं। लाइनिंग के fabric को अभी हम अलग हटा के रख देंगे। तो ये हमारे पास सिल्क और ब्रॉकेट्स का fabric है। सिल्क का fabric डेढ़ मीटर है और ब्रॉकेट्स का fabric फोर मीटर है। तो हम इसमें से निकालेंगे charminar farshi gharara। तो ब्रॉकेट्स पे आप देख सकते हैं, अच्छी यहाँ पे हमें designing मिल गई है कपड़े की और सिल्क का भी fabric सेम कलर का है। वो वीडियो में आपको थोड़ा भी अलग लग रहा होगा। तो हम यहाँ पे पेपर पे थोड़ा सा समझा देते हैं, लेकिन अगर आपको पेपर पे समझ में नहीं आए तो कपड़े पे मैं प्रॉपर समझाऊंगी, वीडियो को स्किप ना करें। थोड़ा सा ड्रॉ कर लेते हैं ताकि आसानी से समझ में आ जाए। तो मैं इसको इस तरह बताऊंगी कि अगर कोई बिगनर्स भी है तो वो भी इसको आसानी से बना ले। और अगर आपको किसी और साइज़ में बनाना है तो आपको क्या चेंजेस करने होंगे सब मैं वीडियो में बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। तो पहला हमारा हो जाएगा बेल्ट, दूसरा पार्ट हमारा हो जाएगा यहाँ पे कली और तीसरा हमारा फ्रिल यानी कि घेरे वाला पार्ट हो जाएगा। तो इस तरह तीन पार्ट में हमें ये होगा। जब भी हम इसको बनाएंगे तो इस तरह हमें तीन जगह इसको डिवाइड कर लेना है, बांट लेना है। तो फुल लेंथ जो होगी पूरी बेल्ट से लेके नीचे तक वो हमारी 44 यानी कि 44 इंच होगी। इस तरह की ड्रेसेस हील वगैरह के साथ पहनी जाती हैं तो ये थोड़ी लंबी ही रहती हैं। अब हम यहाँ पे इसमें कली की जो लेंथ लेंगे उसमें हम सिलाई के लिए मार्जिन ऊपर नीचे ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि उसके बदले हम यहाँ पे बेल्ट लगा लेंगे। बाकी सब मैं आपको कपड़े पर भी अच्छे से समझाऊंगी। तो यहाँ पे हम जो घेरा है उसकी जो लंबाई है लेंथ वो 14 से 15 इंच रख सकते हैं, है ना। और उसमें हमें 2 इंच सिलाई के लिए मार्जिन ऐड कर लेना है। ब्रॉकेट्स के कपड़े को अलग रख देंगे और सिल्क के fabric पर हम पहले यहाँ पे पैनल्स यानी कि कलियों की cutting करेंगे। तो यहाँ पे कपड़े की लेंथ और विड्थ दिखा देती हूँ। तो 30 इंच का हमारा ये कपड़ा है, 30 इंच का इसकी लंबाई है और विड्थ वाइज ये टैफ्टा सिल्क है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैं दिखा देती हूँ, थोड़ी ज़्यादा ही है। अगर आपके कपड़े की चौड़ाई कम है तो आप कलियों का नीचे से घेर कम कर सकते हैं। तो हमारी कपड़े की जो चौड़ाई है वो 54 इंच है। तो यहाँ पे जो हम अपना बेल्ट रखेंगे वो 21 इंच का रखेंगे, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे साढ़े तीन इंच की कलियाँ लेंगे। तो छः कलियाँ हमारी सामने आ जाएंगी, तो ऊपर से जो चौड़ाई होगी वो साढ़े तीन इंच होगी। तो जितनी भी हमारी कली की चौड़ाई है उसका हाफ यहाँ पे पहले मार्क कर लेंगे कपड़े पर। इस तरह हम पहले एक तिरछा कपड़ा निकालते हैं जिससे फिर हमारी कलियाँ निकलती जाती हैं। तो जो भी आपकी कली का नीचे से घेरा है उसका हाफ यहाँ पे ले लेना है। तो इस तरह मैंने यहाँ पे चार इंच ले लिया है और हम यहाँ पे इसको तिरछा कट कर देंगे। तो हमारी जो बेल्ट पूरी राउंड में होगी वो 42 इंच होगी, सामने से हमारी 21 इंच है। तो साढ़े तीन इंच की कली में दोनों तरफ हाफ हाफ इंच सिलाई का लगेगा, तो हमारा साढ़े चार हो गया। तो साढ़े चार इंच मैं यहाँ पे सिलाई मार्जिन के साथ ऊपर कली का ऐड करूँगी। नीचे से हमें आठ चाहिए तो यहाँ पे भी हम एक इंच सिलाई के लिए लेके नौ इंच पे मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरह नौ इंच पे मार्क किया, इसको मिला देंगे। इस तरह तिरछा यहाँ पे हम इसको मार्क कर लेंगे।
स्केल से आप इसको इजीली कर सकते हैं। तो इस तरह मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब हम यहाँ पे अपनी कली की कटिंग कर लेंगे। कपड़ा हमारा डबल फोल्ड में है तो एक ही बार में हमारी यहाँ पे दो कलियाँ निकल जाएंगी। तो ये देखिए हमारी यहाँ पे दो कलियाँ निकल गई हैं। अब कपड़े को इस तरफ रखेंगे ऐसे। अब हमने इसका पतली वाली साइड इस तरफ कर दी है, ऊपर की तरफ चौड़ी वाली साइड कर ली है। इसी तरह हमें सारी कलियाँ निकालनी होंगी। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने चार कली निकाल ली हैं। अब यहाँ पे फिर से कपड़े को हम ऐसे सेट करेंगे। इसी तरह यहाँ पे आपको सारी ही कलियाँ निकाल लेनी है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह एक और कली की कटिंग कर ली है। अब ये हमारा लास्ट वाला fabric है, इसमें से भी हम इस तरह कली को रख के निकाल लेंगे। इस तरह अब लास्ट वाले fabric में से भी हमने यहाँ पे ये अपने पैनल्स निकाल लिए हैं और ये जो बचा है इसको हम बेल्ट में यूज़ कर लेंगे। ठीक है, अब हम यहाँ पे सारी ही कलियों को सेट करके रखेंगे। ये हमारी खुली हुई है, अगर जो बंद होंगी उनको हम बाद में खोल लेंगे। तो हम इनको अच्छे से सेट करेंगे। तो कली की लेंथ भी आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर कली की लेंथ कम करनी है तब भी आपको इन्हें अपने घुटने से चार से पाँच इंच लंबा रखना होगा। तो ये देखिए इस तरह हमारी ये छः कलियाँ निकल गई हैं और ये डबल फोल्ड में है तो ये हमारी बारह कलियाँ हो जाएंगी। तो इस तरह हमने अपने पैनल्स यहाँ पर निकाल लिए हैं और इनको हम जो जॉइंट है उनको कट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं one two three four five और ये हमारी सिक्स। तो अभी हम इनको उठाकर साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ अपना ब्रॉकेट्स वाला fabric लेंगे और इसमें से हम नीचे का पैटर्न निकालेंगे। तो यहाँ आप वीडियो को स्किप ना करें वरना आपके अच्छे से समझ में नहीं आएगा। यहाँ हमारा ये सिंगल fabric था जो कि सीधा था। अब हमने इसको यहाँ पे ट्रायंगल इस तरह तिकोना फोल्ड कर लेना है। ठीक है, एक कोना उठाया है हमने और इसको इस तरह मिला लिया है और तिकोना कपड़ा हम यहाँ पे बिल्कुल निकाल देंगे। इस कपड़े को उठाकर हमने अपनी ही साइड फोल्ड किया है और इस तरह हम इसमें से कपड़े को बिल्कुल अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको काट के बिल्कुल अलग कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरह मैंने यहाँ पे ये ट्रायंगल पीस निकाल कर अलग कर दिया है। अब हम इसमें से अपना नीचे का घेरा यानी कि फ्रिल के लिए कपड़ा निकालेंगे। तो इसको हमें gharara है ये, तो हम यहाँ पे स्ट्रेट पट्टियाँ नहीं निकाल रहे क्योंकि उससे इतना अच्छा लुक नहीं आएगा। जितना यहाँ पे हम इसको उरेब बनाएंगे तो उसका ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। तो पट्टी को मैंने इस तरह फोल्ड कर लिया है। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे कपड़ा सिंगल ही है, आप अच्छे से देख सकते हैं। मैंने कपड़े को अपनी ही तरफ इस तरह फोल्ड किया है।
ये देखिए आप फुल स्क्रीन पे आप अच्छे से समझ सकते हैं कि बस मैंने इसको उरेब फोल्ड किया है, जिस तरह उरेबी पट्टी निकाली जाती है। इस पट्टी की जो हमें लेंथ लेनी है, यहाँ से लंबाई, वो ही हमारे नीचे की फ्रिल की लेंथ होगी। तो यहाँ मुझे 14 इंच इसको रेडी करना है तो 16 इंच पे मैंने इसको मार्क कर लिया और इसको हम कट कर लेंगे। जिस तरह आप गले वगैरह के लिए उरेबी पट्टी निकालते हैं, बाईस पट्टी निकालते हैं, बस उसी तरह निकालना है। और जैसे हम उसकी लेंथ लेते हैं दो इंच, ढाई इंच, ऐसे हमें यहाँ पे फ्रिल की अपनी लेंथ लेनी है। मैंने यहाँ पे बहुत इजी वर्ड्स में समझाने की कोशिश की है, होप कि आपको ये समझ में आया हो। अगर फिर भी आपकी कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ये अपनी पहली पट्टी निकाल ली है। अब यहाँ पे हमें अपनी तीन पट्टियाँ और निकालनी हैं। तो कपड़े को सेम प्रोसेस से हमें फोल्ड करना है। इसी तरह जैसे हमने पहली पट्टी को फोल्ड किया था, यहाँ पे कपड़े को अच्छे से सेट करके रखें जिससे आपकी स्ट्रिप जो है वो हर बार बराबर की निकले। फिर से हमें 16 इंच पे मार्क कर लेना है और इस तरह हमें यहाँ पे एक और स्ट्रिप निकाल लेनी है। तो यहाँ पे मैंने इसको भी कट कर लिया है। अगेन हमें यहाँ पे दो पट्टियाँ और निकालनी है। तो ये मैंने यहाँ पे तीसरी पट्टी भी निकाल ली है, इसको भी हम अलग रख लेंगे। अब हम यहाँ पे अपनी फोर्थ स्ट्रिप निकालेंगे। तो अब मैं यहाँ पे लास्ट यानी कि चौथी स्ट्रिप निकाल रही हूँ। यहाँ पे अगर आपका साइज अलग है तो यहाँ पे आपको इस स्ट्रिप की लेंथ जो हमने 16 इंच रखी थी उसको कम कर लेना है। जो भी आपका घुटने का यानी कि नी का साइज है उससे आपको पाँच से छः इंच इसको नीचा रखना है। ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है, इसमें से चाहें तो आप और घेर बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ चार स्ट्रिप का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह हमें इनको रख लेना है, जिस तरह हम gharare में रखते हैं इसी तरह रख लेना है। ये हमारी पहली पट्टी थी। अब हमें यहाँ पे दूसरी पट्टी को यहाँ पे इसकी किनारी से किनारी मिला के उरे ज्वाइन करना है। इस तरह हम इनको स्टिच करेंगे। ऐसे ही हमें फिर तीसरी वाली स्ट्रिप को ले लेना है। यहाँ पे उरेब पट्टी जो है हमारी तीसरी, उसको लेके उसको यहाँ पे भी हम किनारी से इस तरह मिला के ज्वाइन कर देंगे। अब इसमें हम फोर्थ वाली को भी ज्वाइन कर लेंगे। तो इस तरह मैंने फोर्थ वाली ली और उसको भी हमें यहाँ किनारे से मिला के रख लेना है। अब जो ये हमारी फर्स्ट वाली थी इसको फोर्थ वाली से यहाँ पे मिला के और किनारे से किनारे स्टिच कर लेना है। पहली वाली को चौथी वाली से ज्वाइन कर लेना है। इस तरह कपड़े को अच्छे से यहाँ पे हम रख लेंगे और इसकी stitching स्टार्ट करेंगे। तो पहले कलियों को जोड़ेंगे, दो दो करके हम यहाँ पे इस तरह छह कलियाँ आगे के लिए जोड़ लेंगे। फिर उनको यहाँ पे हम आपस में भी स्टिच कर लेंगे और सिक्स कलियाँ हमारी आगे के लिए हो जाएंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सिक्स कलियाँ यहाँ पे ज्वाइन कर ली हैं। इनको आयरन कर लेंगे जिससे हमारी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो यहाँ पे हमने पीछे और आगे के लिए कलियाँ इस तरह तैयार कर ली हैं।
अब हम इसमें सिलाई लगा लेंगे और दूसरी तरफ़ से यहाँ पे डेढ़ इंच के करीब मैं मार्क कर रही हूँ, खुला रहेगा और फिर सिलाई लगा के बंद कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने कलियों को इस तरह गोलाई में बंद कर लिया है। अब हम अपनी स्ट्रिप को सिलना स्टार्ट करेंगे। तो मैं थोड़ा सा आपको मशीन पर भी सिलकर बता देती हूँ। तो किस तरह हमें इन्हें रख के जॉइंट करना है। तो बस हमें इनको एक के ऊपर एक इस तरह रखना है और यहाँ पे ये किनारी हमें अंदर नहीं लेनी, किनारी बाहर की तरफ़ छोड़ के जॉइंट कर लेना है। क्योंकि अगर हमारी किनारी दिखेगी तो हमारा लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरह हम एक के ऊपर एक रख के कलियाँ जॉइंट करेंगे और किनारी को हम बाहर ही की तरफ़ रहने देंगे और सिलाई को पक्का कर लेंगे और सभी हम यहाँ पे अपनी पट्टियों को इसी तरह जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने जॉइंट कर लिया है, सारे जॉइंट लगा लिए हैं और ये भी हमारा इस तरह गोलाई में बंद है, दोनों ही साइड से आप देख सकते हैं, यहाँ से भी ये बंद है। इस तरह हमारा ऊपर का भी बंद है गोलाई में। अब हम इसमें गैदरिंग करेंगे तो चुन इस तरह डालेंगे कि हमें इसके बराबर कर लेना है। यहाँ पे आप मार्किंग करके भी चार भाग में इसको बांट के चुन आसानी से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसमें चुन डाल ली है। चुन हमें यहाँ पे छोटी छोटी और पास पास डालनी है। अब मैं आपको ज्वाइन करके दिखा देती हूँ। चुन वाला कपड़ा हमने नीचे रखा है और कली वाला कपड़ा हमने ऊपर रखा है और इस तरह हमने इनको गोलाई में ज्वाइन कर लिया है। तो गोलाई में हमने इनको ज्वाइन कर लिया है। अब हम इसके ऊपर लेस अटैच करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पर्ल और वर्क वाली लेस ले ली है, जिससे ये हमारा थोड़ा एक्सपेंसिव लगेगा। तो यहाँ हमें साइड से लेस को लगाना शुरू करना है। तो इस तरह कपड़े को मशीन में रखेंगे और लेस को लगाना स्टार्ट करेंगे और इसी तरह हम अपनी पूरी लेस लगा लेंगे। लाइनिंग यहाँ पर मैंने कट कर ली है, अम्ब्रेला वीडियो लेंथी हो जाती। तो यहाँ पे लाइनिंग में हमारा साढ़े तीन मीटर fabric लगा है। अब लाइनिंग को जो हमने अम्ब्रेला कट किया है उसको मैंने एक साइड से जॉइंट कर लिया है और इसके अंदर हम रख के इसको बेल्ट वाली साइड से ऊपर से सिलाई लगा लेंगे गोलाई में। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह ये खुला हुआ है और हम इसको नीचे से पकड़ के अलग ज्वाइन करेंगे। तो मैं दिखा देती हूँ आपको कि किस तरह इसको अलग सिलना है। या आप इसको बिना लाइनिंग के भी बना सकते हैं। तो यहाँ नीचे तक हमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। अब जो ये खुला हुआ था उसको हमने चाक की तरह स्टिच कर लिया है। बेल्ट हमने ले ली है, एक से सवा इंच चौड़ी बेल्ट है। इसको उल्टी तरफ़ से हम लगाना स्टार्ट करेंगे और इस तरह बेल्ट लगा के इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब हमारी जो ये बेल्ट है इसको हमें बाहर की तरफ़ ला के स्टिच करना है। तो यहाँ पे आप अच्छे से देख लें, इस तरह हमने इसको बना लिया है और यहाँ फोल्ड कर लेंगे और इस तरह इसको हम पूरी गोलाई में फिनिशिंग के साथ अच्छे से यहाँ पे आप हाथ सेट करके इसको लगाएँ तो आपका बिल्कुल भी झोल वगैरह नहीं आएगा और फिनिशिंग के साथ पूरी बेल्ट लग जाएगी। तो यहाँ हमने इसको देखिए इस तरह बना लिया है।
पूरी बेल्ट हमारी फिनिशिंग के साथ बन गई है, अंदर हमारा कॉटन का fabric है तो ये कंफर्टेबल भी रहेगा। अब हम इसकी यहाँ पे फ्रिल को फोल्ड करेंगे। तो मैं इस तरह थोड़ा सा चौड़ा फोल्ड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं जिस तरह हमने इसमें मार्जिन दिया था। तो पहले हमने सिंगल फोल्ड किया था एक बारी, फिर हमने दोबारा इसको फोल्ड किया है। आप देख सकते हैं दो सिलाइयाँ हैं इस पर। तो उरेबी को हम दो बार में फोल्ड करते हैं तो अच्छी फिनिशिंग आती है। जिस तरह इसमें फ्लावर्स वगैरह हैं तो इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं इसी तरह के पर्ल्स वगैरह लगाकर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिनिशिंग के साथ और हमने इसको यहाँ पे टसल्स लगा लिए हैं। इसको आप स्किप भी कर सकते हैं, चाहें तो आप ना लगाएँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमने बिल्कुल परफेक्ट साइज़ में, फुल साइज़ में इसको ready किया है। आप इसको ब्राइडल के लिए भी बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को। Thanks for watching.